Crispy Aloo बनाने के लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए। अभी देखिए इसकी कटिंग ना थोड़ी थिन करी है मैंने मतलब बहुत मोटा नहीं कट किया है तो ऐसे आसानी से बन जाएगा अच्छा क्रिस्पी बनेगा। तो आप देख लीजिए, इसकी थिकनेस ऐसी है। इसको बहुत ही अच्छे से वॉश कर लेना है। थोड़ा स्टिकीनेस होता है, वॉश करने से ना इसका तो 50 परसेंट स्टिकीनेस निकल जाएगा। बहुत अच्छे से वॉश करके ड्रेन होने देना पानी। अब एक पैन में डालिए ऑयल। फ्लैट पैन में बनाओ ना तो Crispy Aloo बहुत अच्छा बनता है, थोड़ा कम तेल में बनता है। मैंने हाफ़ कप ऑयल लिया है और डाल दिया है देखिए आलू, और इसको हाई हीट पे पकाना है। अच्छे से हिलाते चलाते रहेंगे, हाई हीट पे पकाएंगे। हर दो से तीन मिनट में हिलाते चलाते रहेंगे ना तो ये जलेगा नहीं, अच्छे से पक जाएगा सब तरफ से। ऐसा वाला Crispy Aloo ना dal-chawal ke sath बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें डाल दीजिए सॉल्ट टू टेस्ट, मिक्स कर लेंगे अच्छे से, थोड़ा और पकाते रहेंगे, हिला चला लेंगे अच्छे से। सब्जी बहुत अच्छे से गर्म हो गई है, मैं इसको खुला ही पका रही हूँ। अब इसमें डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी और इसमें डाल लीजिए one fourth tablespoon red chilli powder, black pepper crush करके डाल दीजिए, ये स्वाद के अनुसार डालिए। मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब डाल दिया है, थोड़ा तीखा बनाना है। अब इसमें डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून भुना जीरा पाउडर। भुना जीरा पाउडर डालने से स्वाद बहुत अच्छा आएगा। बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो ब्लैकिश दिखेगा, थोड़ा सा स्वाद के लिए। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी भी मैं इसको तेज़ आंच पे ही पका रही हूँ। फ्रिक्वेंटली इसको हिलाते चलाते रहेंगे, ऐसे ना चारों तरफ से बहुत अच्छे से पक जाएगा। खुला ही पकाएंगे। ये सब्ज़ी ना खाने में बहुत अच्छी लगती है, अच्छी क्रिस्प बनती है ये, बहुत ही बढ़िया। वैसे रोज़ की जो सब्जियां बनती हैं मसालों के साथ, सब्जी मसाले के साथ, वैसे इसको नहीं बनाना है। सिंपल तरीके से जस्ट इसको सैलो फ्राई करना है, बहुत अच्छी बन जाती है, बहुत ही अच्छी। अभी जो हमने थोड़ी बहुत हल्दी मिर्च ये सब डाले हैं, उसका भी स्वाद आलू में बहुत अच्छा आ जाएगा। थोड़ा टाइम तो लगता ही है इसको। यदि इसमें ऑयल कम होगा ना तो बहुत अच्छे से नहीं बनता है। थोड़ा ऑयल ज़्यादा लिया है मैंने कंपेयर टू अदर सब्जी। एक्स्ट्रा ऑयल ना बाद में आप छान सकते हैं, छान के निकाल लेंगे यदि एक्स्ट्रा ऑयल होगा तो अच्छे से हो जाता है। अभी देखिए इसका रंग कैसे बदल गया है, अभी क्रिस्पी हो रही है धीरे धीरे। देखिए काफ़ी चेंज आ गया है, बहुत अच्छा कलर आ गया है, बहुत अच्छा गोल्डन कलर आ गया है।
थोड़े से आलू रह गए हैं जो उतने क्रिस्प नहीं है तो मैं इसको धीमी आंच पे अभी पका रही हूँ। बस ये ऑलमोस्ट रेडी है। देखिए कितना अच्छा बन गया Crispy Aloo. अब ना इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना, मैं इसको छान रही हूँ। छान लिया। अब ये जो आलू है सेम पैन में पलट लीजिए और रख लीजिए। इस सब्ज़ी को ना कम्प्लीटली खुला ही पकाना होता है। अभी मैंने खुला ही रखा है। अभी इसको सर्व करेंगे, आपको पता चल जाएगा ये कितना क्रिस्पी है। अभी देखिए इसकी आवाज़ से ही आपको पता चल जाएगा कि ये कितना क्रिस्पी है, है ना, बहुत क्रिस्पी। अब इसके ऊपर स्प्रिंकल कर लेंगे रेड चिली पाउडर। जितना आपको तीखा चाहिए उतना आप स्प्रिंकल कर लीजिए और थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर स्प्रिंकल कर लीजिए। बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही स्पाइसी और टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी बना है। इसको बना लेने के बाद ना ढक के मत रखना तुरंत, क्योंकि गर्म है तो मॉइस्ट हो जाएगा। इसको थोड़ा खुला ही रखिए। अब इसके ऊपर सूखे करी पत्ते को क्रश करके डाल दीजिए। गार्निशिंग इसके सूखे करी पत्ते से कर दीजिए क्रश करके। बहुत अच्छा इसमें करी पत्तों का फ्लेवर आ जाता है, बहुत ही अच्छा। अब इसको आप dal-chawal ke sath khaeye या फिर ऐसे ही खाइए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी, एकदम डिफरेंट सब्जी है। आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत पसंद आएगी आपको।